नमस्कार, Sansad TV में आपका स्वागत है। मैं हूं Pratibimb Sharma और आप देख रहे हैं cabinet this week. Cabinet this week में हम आपको प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में होने वाली कैबिनेट की बैठक में लिए जाने वाले महत्वपूर्ण फैसलों से न केवल अवगत करवाते हैं, बल्कि विशेषज्ञों के जरिए उसके व्यापक असर और महत्व को समझने और उन्हें समझाने का प्रयास भी करते हैं। इस सप्ताह भी कैबिनेट ने कुछ महत्वपूर्ण फैसले लिए। पहले बात नवीकरण और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन अमृत दो दशमलव शून्य को दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक के लिए मंजूरी मिलने की। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2025-26 तक स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 और अमृत 2.0 के लिए अटल मिशन को मंजूरी दे दी है। मिशन का उद्देश्य सभी घरों को चालू नल कनेक्शन प्रदान करके जल स्रोत संरक्षण वृद्धि, जल निकायों और कुओं का कायाकल्प, शोधित किए गए पानी का रिसाइकिल कर पुनः उपयोग और वर्षा के जल को संचित करना है। राज्य को केंद्रीय निधि राज्य जल कार्य योजना के अनुसार राज्य के आवंटन के आधार पर तीन चरणों में जारी की जाएगी। मिशन के तहत 500 अमृत शहरों में घरेलू जलमल निकासी और प्रबंधन का 100% कवरेज लक्षित किया गया है। इसका लक्ष्य दो करोड़ अड़सठ लाख नल कनेक्शन प्रदान करना भी है। देखते हैं एक खास रिपोर्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में नवीकरण और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन अमृत 2.0 को 2025-26 तक के लिए मंजूरी दे दी गई है। अटल मिशन अमृत 2.0 का उद्देश्य आत्मनिर्भर भारत की दिशा में एक कदम के रूप में और पानी की चक्रीय अर्थव्यवस्था के जरिए शहरों को जल सुरक्षित एवं आत्मनिर्भर बनाना है। इसमें कहा गया है कि अमृत 2.0 के लिए कुल सांकेतिक परिव्यय दो लाख सतहत्तर हजार करोड़ रुपए है। साथ ही इसमें वित्त वर्ष 2021-22 से वित्त वर्ष 2025-26 तक पांच वर्षों के लिए छिहत्तर हजार सात सौ साठ करोड़ रुपए का केंद्रीय हिस्सा शामिल रहेगा। इन परियोजनाओं के लिए धन केंद्र, राज्य और शहरी स्थानीय निकायों द्वारा साझा किया जाएगा। राज्य को केंद्रीय निधि राज्य जल कार्य योजना के अनुसार राज्य के आवंटन के आधार पर तीन चरणों में जारी की जाएगी।
मिशन का लक्ष्य सभी 4,378 सांविधिक कस्बों में घरेलू नल कनेक्शन प्रदान करके पानी की आपूर्ति करना है। मंत्रिमंडल का मानना है कि शहरी परिवारों को विश्वसनीय और सस्ती जलापूर्ति और स्वच्छता सेवाएं प्रदान करना एक राष्ट्रीय प्राथमिकता है। इसके तहत सभी घरों को चालू नल कनेक्शन प्रदान करके जल स्रोत संरक्षण, वृद्धि, जल निकायों और कुओं का कायाकल्प, शोधित किए गए पानी का पुनर्चक्रण, पुनः उपयोग और वर्षा जल संचयन द्वारा प्राप्त किया जाएगा। मिशन के तहत 500 अमृत शहरों में घरेलू जलमल निकासी एवं प्रबंधन का 100% कवरेज लक्षित किया गया है। इसका लक्ष्य दो दशमलव छह आठ करोड़ नल कनेक्शन प्रदान करना है। गौरतलब है कि नवीकरण और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन जून 2015 में 500 शहरों में नागरिकों को नल कनेक्शन और सीवर कनेक्शन प्रदान करके जीवन में सुगमता लाने के लिए शुरू किया गया था। जी हाँ, इस योजना पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आवास एवं शहरी मंत्रालय के सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा जी। दुर्गा शंकर मिश्रा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर बात करें आ, स्वच्छता प्रदान करने की या फिर घर घर जल पहुंचाने की, ये एक सतत प्रक्रिया है, तो क्या माना जाए इस सतत प्रक्रिया को देखते हुए ही इसे 2025-26 तक आगे बढ़ाया गया है?
आ, बिल्कुल Pratibimb जी, देखिए 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन का माननीय प्रधानमंत्री जी ने लॉन्च किया था शहरी, और उसका नतीजा आप पूरे देश के सारे शहरों में दे सकते हैं। आज हमारे सारे के सारे शहर, केवल अगर एक शहर वेस्ट बंगाल का पुरुलिया शहर को छोड़ दें तो बाकी 100% सारे शहर हमारे ओपन डेफिकेशन फ्री हो चुके हैं। इस दरमियान लगभग 74 लाख शौचालय चाहे घर घर में या कम्युनिटी में या पब्लिक टॉयलेट बने हैं। जहां तक वेस्ट मैनेजमेंट का सवाल है, इसमें आज हमारा लगभग 97% वार्ड में डोर टू डोर कलेक्शन की व्यवस्था पूरे देश में हो चुकी है। करीब 85% वार्ड्स में सोर्स सेग्रीगेशन यानी wet waste and dry waste को अलग अलग सेग्रीगेट करके ले जाने की व्यवस्था है। और जो हमारा कूड़े का ट्रीटमेंट 2014 में मात्र केवल 15% करीब 26,000 टन के आसपास हमारा कूड़े का ट्रीटमेंट होता था, आज लगभग 1 लाख टन प्रतिदिन के हिसाब से कूड़े का ट्रीटमेंट होता है, जो 70% बनता है। तो ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन, यही नहीं बल्कि लोगों के विचार में, व्यवहार में, काम तरीके में, आप चाहे दफ्तर जाएं, मार्केट जाएं, कॉलोनीज में जाएं, सभी जगह सफाई की व्यवस्था, सड़कों की व्यवस्था पहले से कहीं बेहतर है कि लोगों की, लोगों ने इस पूरे के पूरे कार्यक्रम को एक जनांदोलन के तौर पे माननीय प्रधानमंत्री जी के आह्वान के बाद किया।
अब ये जो लाभ हुआ, इसके साथ ही साथ जो हमारे स्वच्छकार भाई है उनके भी जीवन में काफी सुधार हुआ, उनको भी काफी सारी सहूलियतें और बहुत सारा टेक्नोलॉजी का इसमें योगदान हुआ। बहुत सारे नए नए किस्म के इसमें आ, उद्यमी इसमें निकल करके आए। आप समझ ले करीब पांच हजार से ज्यादा तुम्हारे जेम पोर्टल के ऊपर ऐसे तमाम सारे जो वेस्ट को ट्रीटमेंट वेस्ट वेल्थ में कन्वर्ट करने वाले इस प्रकार की चीजें आ चुकी हैं। जो ये हमने लाभ पाया पिछले सात सालों में, अब इसको हमें आगे करना है, क्योंकि देखिए सफाई एक बार आप सफाई करने से काम नहीं चलेगा, बल्कि सफाई एक सतत प्रक्रिया है। इसको हमारे आदत में पूरी तरह से शुमार हो जाना चाहिए, हम पूरी तरह से स्वच्छ हो जाना चाहिए।
जी।
जो आज जो हम सत्तर परसेंट सफाई में कूड़े को ट्रीट कर रहे हैं, हमें उसे हंड्रेड परसेंट ले जाना। शहरों के बाहर जो कूड़े के ढेर होते हैं, आप देखिए कि लगभग करीब बारह सौ पचास एकड़ के कूड़े के ढेर तो इस सात साल में क्लियर हो गए, लेकिन आज भी लगभग पंद्रह हजार एकड़ पे सोलह करोड़ सोलह करोड़ टन से ज्यादा के कूड़े तमाम सारे शहरों में, दिल्ली में देख लीजिए कि दिल्ली के अलग अलग सड़कों पे ऊंचे ऊंचे कूड़े के ढेर पड़े हुए, इनको भी पूरा पूरा खत्म करना, क्योंकि हमारे पास अब टेक्नोलॉजी आ चुकी है, हमें जानकारी आ चुकी है। अब आप पंद्रह हजार एकड़ को समझ लीजिए करीब छह हजार हेक्टेयर हो गया, और अगर अनुमान के तौर पे देखें तो इससे जो है मान लीजिए कि साठ स्क्वायर किलोमीटर यानी छह किलोमीटर बाई दस किलोमीटर का एरिया शहरों का पूरा पूरा कूड़े के ढेर में बदा हुआ है, इसको पूरा क्लीन अप करना। उसी प्रकार से जो वेस्ट वाटर है, जो हमारे नदियों में, तालाबों में या अन्य वाटर बॉडीज में जो गंदा पानी जाता है, उसको हंड्रेड परसेंट ट्रीट करके पानी जाए। तो इन चीजों को लेकर के जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने अभी पहली अक्टूबर को आ, दिल्ली से ही स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 का शुभारंभ किया था, और अभी इसी सप्ताह हमारे केंद्र सरकार के जो कैबिनेट है, यूनियन कैबिनेट जिसे कहते हैं, यूनियन कैबिनेट ने इस योजना को मंजूरी दे दी।
जी।
इस योजना के तहत अब हम एक एस्पिरेशनल लेवल पे स्वच्छता को लेके जाएंगे। अगले पांच साल में लोगों को एक जन आंदोलन को और बृहद स्तर पर ले जाकर के, और ज्यादा उद्यमियों को ले जाकर के, और ज्यादा टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके अब हंड्रेड परसेंट कूड़े का ट्रीटमेंट, जो हमारे कूड़े के ढेर जगह जगह पर उनका हंड्रेड परसेंट समाप्त करना, जो नदियों नालों में या तालाबों में जो पानी आता गंदा उसको पूरी तरह ट्रीट करके, और ये सारा काम तभी संभव है जो कि लोग इसके साथ जुड़ जाएंगे। इनफैक्ट दुनिया का जो सबसे बड़ा स्वच्छ सर्वेक्षण जो होता है, करीब पैंतालीस छियालीस करोड़ लोग इसमें भाग लेते हैं। ऐसा बड़ा सर्वेक्षण या टेक्नोलॉजी के इतना बड़ा प्रयोग हमारे देश में जो दूसरों के लिए भी उदाहरण है। तो इसको लेकर के स्वच्छ भारत मिशन 2.0 अर्बन का ये शुरुआत अभी किया गया, जिसका अभी हमारी यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल दिया।
जी, लेकिन क्या माना जाए
जहां तक आपका दूसरा,
अब क्या कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार की भागीदारी तो है, स्थानीय निकायों को भी इसमें शामिल किया गया है या पहले से ही आ, ये एक आ, जो है एक प्रैक्टिस चल रही थी या इस प्रैक्टिस को नया नया इसमें शामिल किया गया है?
हाँ जी, आप बिल्कुल Pratibimb जी, ऐसा है, ये सफाई की जो व्यवस्था है, ये एक जन आंदोलन, इसमें न केवल भारत सरकार, राज्य सरकार, बल्कि नगर निकाय और पब्लिक, सारे के सारे लोग जब एक साथ जुड़ते हैं तब जब जाकर के इस प्रकार के काम होते हैं।
जी।
मैं एक छोटा सा नमूना आपने देखा होगा, जो पहली अक्टूबर को जब माननीय प्रधानमंत्री जी ने लॉन्च किया था, तो एक एमओयू जो हमारा एक एग्रीमेंट होता है, जो भारत सरकार, राज्य सरकार और जो नगर निकाय है, और नगर निकायों की संख्या आज की डेट में लगभग 4800 हो गई है। बहुत सारी नगर निकाय नई नई राज्य सरकारों ने अभी अधिसूचित कर दिया है। तो 4800 नगर निकाय, ये सबने एक ट्राईपार्टिएट एक एमओयू साइन किया और ये सारा का सारा व्यवस्था मात्र 24 घंटे के भीतर भीतर टेक्नोलॉजी के माध्यम से पूरे देश में ये साइन हो गया और सबने इस बात के लिए सहमति दी है कि हम अगले पांच साल में न केवल देश को स्वच्छ करेंगे, बल्कि हम साथ ही साथ जो हमारा अमृत की योजना है, ये दोनों का ज्वाइंट एमओयू था, अमृत योजना के तहत भी हम काम करें। अभी हाल में एक आह्वान किया गया माननीय प्रधानमंत्री जी के इस लॉन्च करने के बाद कि हर एक नगर निकाय, हर एक नगर निकाय अपने जो सफाई कर्मी भाई बहन है उनको सम्मानित करे, उनका जो उनके प्रति जो उद्गार, एक हमारा जो देखिए कि कोविड का इतना बड़ा चुनौती आया, उसके दौरान भी लोगों को लोगों को उन्होंने सफाई दी, अपने जान को जोखिम में रख करके सब हर एक को सफाई की व्यवस्था दी, तो उनको हम लोग कृतज्ञता, देश कृतज्ञता जाहिर करें। इसमें लगभग 95% नगर निकायों से, और ये सारे सारे हमारे पोर्टल पे आ गया कि लोगों ने, इसमें माननीय मुख्यमंत्रीगण ने भी, मंत्रीगण ने भी, जो हमारे मेयर साहबान हैं, अधिकारियों ने और तमाम सारे समाज के सम्मानित लोगों ने इन लोगों को जगह जगह उन्हें सर्टिफिकेट भी दिया, उनको सम्मान भी किया और उनके प्रति अपनी कृतज्ञता जाहिर की। तो ये मैं समझता हूँ कि पूरे एक देश का कार्यक्रम है, हर लोगों का कार्यक्रम
जी, लोगों का कार्यक्रम है। एक बस चलते चलते एक सवाल और है कि पानी की सर्कुलर इकोनॉमी के जरिए शहर को जल सुरक्षित और आत्मनिर्भर बनाने का लक्ष्य भी रखा गया है। आ, ये कितना बड़ा लक्ष्य तो है ही, साथ ही साथ चुनौतियां क्या हैं इसके साथ?
है। ये बहुत बड़ा लक्ष्य रखा गया Pratibimb जी, जो हमारा अमृत योजना 25 जून 2015 को प्रधानमंत्री जी ने लॉन्च किया था, उस समय हमने केवल 500 ऐसे शहरों को लिया था जिनकी आबादी एक लाख या एक लाख से ज्यादा की। अब अब इसको जो 500 शहर से बढ़ा करके सारे के सारे शहरों यानी 4800 सभी शहरों में अब अमृत 2.0 लागू होगा। और इसको एक नए कलेवर में अब पब्लिक के साथ जोड़ना है, टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ना है। अब इसमें हमें, हमारा लक्ष्य है कि हम हर घर को पानी पहुंचा दें। हर घर, जितने भी शहर के इलाके में जो घर है, हर एक को अपने पास पानी सुलभ जाए, स्वच्छ पानी सुलभ हो जाए और साथ ही साथ हमारे शहर जो है वाटर सिक्योर हो जाए, यानी पानी को हम लोग एक तो उसको जो है सही तरीके से उपयोग करें, उसको जो है जो हमारा गंदा पानी है, गंदे पानी को ट्रीट करके उसको हम चाहे इंडस्ट्रियल यूज में करें या हमारे तमाम सारे जो यूसेस हैं उसमें करें। उसके बाद हम टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके जो हमारा पानी का लीकेज होता है, पानी का जो नुकसान होता है, उसको हम लोग मिनिमाइज करें। कई कई शहरों में 40-40% तक पानी का लीकेज होता है, उसको हम लोग मिनिमम 10% तक लेकर के जाएं। इसमें हम जो पब्लिक में जो इन्वेस्टमेंट की कैपेसिटी है उसको करें और साथ ही साथ गिग इकोनॉमी के तहत हम यूथ को भी जोड़ें, इस पूरे कार्यक्रम के साथ यूथ को जोड़ें। तो ये एक बहुत बड़ा कार्यक्रम है और जिस कार्यक्रम के तहत लगभग आपने खुद ही बताया 2,77,000 करोड़ का योजना है, प्लस हमारी जो पुरानी अमृत योजना है, ये बड़ी कॉस्ट इंटेंसिव योजना होती है, उसमें भी करीब भारत सरकार के भी 10,000 करोड़ के कमिटमेंट बाकी हैं, राज्यों के बाकी यानी करीब बीस-बाईस हजार करोड़ अलग से, यानी लगभग 3 लाख करोड़ रुपए अगले 5 साल में इस पानी के ऊपर जो लगेगा, उससे मैं समझता हूं कि एक नई स्थिति बनेगी। हमारे सारे के शहर, सारे शहर न केवल आत्मनिर्भर होंगे बल्कि पानी के लिए पूरी तरह से संरक्षित हो जाएंगे, वाटर सिक्योर हो जाएंगे।
आ, एक सवाल और आ, बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि ये सीधे तौर पर टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है और हमने देखा कि आ, इस कोरोना काल में टेक्नोलॉजी ने हमें बहुत ही कहीं ना कहीं जो है सपोर्ट किया है। तो क्या एक मजबूत टेक्निकल या टेक्निक आधारित पोर्टल पर मिशन की निगरानी की जाएगी, और अगर ऐसा है तो क्या मैकेनिज्म होगा, क्या तरीका होगा?
Pratibimb जी, ऐसा है हमारे दोनों मिशन जो हमने पीछे 7 साल और 6 साल की लर्निंग हुई है, उसके आधार पर हम कंप्लीटली पेपरलेस मिशन के रूप में चलाने वाले हैं।
अच्छा,
इस मिशन में जैसा मैंने बताया कि 24 घंटे के भीतर भीतर सारे एमओयू हमारे साइन हो गए, तो ये पूरी ऐसी व्यवस्था हम लोग बना रहे हैं जिसके तहत सारा का सारा मॉनिटरिंग जियो टैग भी होगी, उसका सारा जो, जो हमारे पेमेंट्स होंगे सारे जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के तौर पे होंगे, या जो भी हमारी व्यवस्था सारा का सारा हम इसको देख सकते हैं टेक्नोलॉजी के माध्यम से, सैटेलाइट इमेजरी का प्रयोग करते हुए हम लोग देख सकते हैं कि कहाँ पे किस प्रकार का प्रोग्रेस हो रहा है। यही नहीं बल्कि इस दोनों हमारे मिशन जो है, स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 और Atal mission urban rejuvenation and transformation 2.0, दोनों में आउटकम बेस्ड फंडिंग होगी। यानी इसमें आप केवल आउटपुट आप बना दें कि इतने नाली आपने इतने नल बना दिए या इतने ये बना दिए, इससे आपकी फंडिंग नहीं होगी, फंडिंग आउटकम बेस्ड होगी। उदाहरण के लिए मैं बताता हूं कि पीछे आपको हमने 112 लाख नए कनेक्शन जो है अपने 500 शहरों में दिए। अब हम पहले तो इस तरह का आउटकम बेस नहीं रखे थे, अब जब कितने कनेक्शन दिए, कैसे आप करें, ये तो आपके ऊपर टेक्नोलॉजी आज की डेट में बहुत सारी नई नई टेक्नोलॉजीज आ गई हैं, उसका प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन जब वो आउटकम आप पूरा करेंगे तब राज्यों को फंडिंग होगी। और सारे के सारे राज्य, अभी हमने लखनऊ में आजादी का अमृत महोत्सव मनाया था, 5 अक्टूबर को माननीय प्रधानमंत्री ने उसको लॉन्च किया। वहां पे सारे राज्य आए हुए थे, राज्यों के मंत्रीगण, वहां के अधिकारीगण, उनके लोकल बॉडीज के लोगों से काफी डिटेल चर्चा हुई। सारे के सारे लोग उत्साहित हैं और बहुत जल्दी हमारे मंत्रालय के द्वारा इसकी मार्ग निर्देश का दोनों एस बी एम 2.0 और अमृत 2.0 दोनों की जारी कर दी जाएगी, जिसको हम टेक्नोलॉजी के तहत इसको पूरा पूरा मॉनिटर करेंगे। यही नहीं, हम लोग विदेशों से भी जो लर्निंग के लिए हमने रास्ता खोला हुआ है कि जिससे अगर विदेशों में अगर पानी बचाने के लिए, वेस्ट टू वेल्थ के लिए ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी आई है, उनको भी हम यहाँ पे एक्सपेरिमेंट करके मेक इन इंडिया के तहत उन्हें अपने भारत की टेक्नोलॉजी बनाएंगे और हम यहाँ से उसको दुनिया को भी हम लोग दे सकते हैं, चाहे वाटर का मामला हो चाहे सफाई का मामला हो।
यानी कि स्वच्छता के संदर्भ में भी और हर घर जो है नल के जरिए पानी पहुंचाने के जो है की बात करें तो हम आत्मनिर्भर भारत की ओर कहीं ना कहीं इस फैसले से बढ़ने वाले हैं। आपने समय निकाला दुर्गा शंकर मिश्रा जी, और आपने ना केवल हमारी जानकारी में इजाफा किया, दर्शकों को भी इस पहल और इस कदम के बारे में बहुत नई जानकारियां उपलब्ध करवाई आपने। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। दुर्गा शंकर मिश्रा, सचिव आवास एवं शहरी मंत्रालय।
धन्यवाद मैं।
और कैबिनेट दिस वीक में समय एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे 100 नए सैनिक स्कूलों को मंजूरी मिलने की। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है और हम बता दें कि एक बड़ी पहल और की गई है कैबिनेट के द्वारा। 100 नए सैनिक स्कूलों को भी हरी झंडी दे दी गई है और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुरूप आगे बढ़ते हुए भारत सरकार ने राष्ट्र की समग्र और समृद्ध संस्कृति और विरासत पर गर्व करने, चरित्र के साथ प्रभावी नेतृत्व और अनुशासन, राष्ट्रीय कर्तव्य और देशभक्ति की भावना को विकसित करने के लिए बच्चों को सक्षम बनाने वाली मूल्य आधारित शिक्षा पर बल देने का निर्णय लिया है और जिसके लिए कैबिनेट ने 100 नए सैनिक स्कूल खोलने की भी स्वीकृति दे दी है। देखते हैं एक खास रिपोर्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय कैबिनेट ने 100 अतिरिक्त सैनिक स्कूल खोलने की मंजूरी दे दी है। खास बात यह है कि सभी 100 स्कूल सैनिक स्कूल सोसाइटी से संबद्ध होंगे और इन स्कूलों को सरकारी संस्था, प्राइवेट या फिर एनजीओ भी खोल सकते हैं। सरकार का मानना है कि इन 100 नए स्कूलों में अगले शैक्षणिक वर्ष यानी 2022-23 में करीब 5000 नए छात्र छात्राओं को दाखिला मिल सकेगा। ये स्कूल नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत खोले जाएंगे। इस समय देश में कुल 33 सैनिक स्कूल हैं, जहां करीब 3300 छात्र छात्राएं शिक्षा ले रहे हैं। इन सैनिक स्कूलों में शिक्षा की गुणवत्ता, अनुशासन, शारीरिक तंदुरुस्ती, देशभक्ति, संस्कृति, अध्यात्म और कर्तव्य परायण जैसे संस्कारों पर खास जोर दिया जाता है। इन स्कूलों से निकले छात्र न केवल सेना के उच्च पदों पर पहुंचते हैं, बल्कि सिविल सेवाएं, जुडिशरी और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में भी नाम कमाते हैं। सैनिक स्कूल के नए मॉडल के कई फायदे और उद्देश्य हैं। पहला तो ये कि देश भर में सैनिक स्कूलों की जो बढ़ती मांग है वो पूरी हो सके। दूसरी, नए स्कूलों के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर और बजट जैसी समस्याओं से नहीं जूझना पड़े। तीसरा और सबसे बड़ा कारण है सैनिक स्कूल के माध्यम से युवाओं को वैल्यू यानी संस्कार आधारित शिक्षा के साथ-साथ शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक, बौद्धिक, भावात्मक और संज्ञात्मक विकास प्रदान कर सकें और वे भविष्य की चुनौतियों का सामना करते हुए अपने जीवन को गुणवत्ता प्रदान कर सकें। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर पी के शर्मा,इंस्पेक्टिंग अफसर, सैनिक स्कूल सोसाइटी। आ, स्वागत है आपका। अगर आप, आप की बात करें तो खुद सैनिक स्कूल के प्रिंसिपल रहे हैं। आ, सबसे पहले आपके अनुभव से जानना चाहेंगे कि इन स्कूल्स की क्या खासियत है, क्या विशेषता है,
सैनिक स्कूल में छात्रों को हर तरह के गतिविधियों में शामिल किया जाता है। एक डे स्कूल में बच्चे जो स्टूडेंट्स हैं उनका पूरा फोकस पढ़ाई में ज़्यादा रहता है। सैनिक स्कूल के बच्चों को जीवन के लिए तैयार किया जाता है। वो किसी भी स्थिति का सामना अपने आप कर सकते हैं, उनकी ट्रेनिंग इस तरीके से की जाती है। सुबह पीटी से शुरू होकर छः बजे रात के दस बजे तक उनको तरह तरह की गतिविधियों में शामिल किया जाता है, जिसमें उनकी पढ़ाई का के साथ साथ उनको स्पोर्ट्स, गेम्स, क्लब एक्टिविटीज़ और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए कई कॉम्पिटिशन्स में हिस्सा लेने का मौका दिया जाता है। तो इस सैनिक स्कूल का एक डे स्कूल से कंपैरिजन करना सही नहीं है, क्योंकि जहाँ के छात्रों को जो सुविधा मिलती है और जो उनको मौका मिलता है हिस्सा लेने का अलग अलग कार्रवाइयों में, वो एक डे स्कूल में नहीं मिल सकता।
क्या कुछ यहाँ पर सिखाया जाता है छात्रों को? आपने मोटे तौर पर तो बता दिया है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि लगातार छात्रों में भी इस बात को लेकर जो है एक रुचि पैदा हो गई है कि सैनिक स्कूल में पढ़ा जाए। क्या कुछ अलग है दूसरे स्कूलों से?
मैं ये मानता हूँ कि जो नए स्कूल का जो प्रस्ताव है, जिसको अभी मान्यता मिल गई है और हम शुरू करने वाले हैं, ये बहुत बड़ी संख्या में छात्रों को मौका देंगे वो सभी सुविधाएं लेने का जो अभी सिर्फ तैंतीस सैनिक स्कूल में ही अवेलेबल हैं। यहाँ के छात्रों को पढ़ाई के साथ साथ उन सभी एक्टिविटीज़ में पार्ट करने, हिस्सा लेने का मौका मिलेगा, ताकि उनकी जो ओवरऑल पर्सनैलिटी है वो एक अच्छे नागरिक की तरह डेवलप हो सके।
जी हाँ, हमने ये भी सुना है कि सांस्कृतिक रूप से भी शिक्षा प्रदान की जाएगी और नैतिक रूप से भी मजबूत बनाने का प्रयास किया जाएगा, जिससे राष्ट्रभक्ति छात्रों में पनपे। क्या ये बात सही है?
डे स्कूल में बच्चों का जो आपस में इंटरेक्शन है वो स्कूल तक सीमित रहता है। एक बोर्डिंग स्कूल के अंदर, और वो भी सैनिक स्कूल जैसे स्कूल के अंदर, बच्चे एक फैमिली की तरह साथ साथ रहते हैं और वो एक दूसरे से सीखते भी हैं और उनका जो अनुभव है ज़िंदगी का वो एक बहुत ही अर्ली लाइफ में स्टार्ट हो जाता है, जो उनको ज़िंदगी के लिए तैयार करता है। फ़ौज में जाने के लिए बच्चों को क्लास सिक्स से ही हम सैनिक स्कूल में तैयार करते हैं। जो वहाँ पे ऑफिसर्स पोस्टेड होते हैं और जो वहाँ पे आर्मी, एयरफोर्स, नेवी के स्टाफ सैनिक स्कूल्स में रहते हैं, वो उनको डेली अब फ़ौज के बारे में, सेना के बारे में बताते रहते हैं। इसके अलावा सैनिक स्कूल के स्टूडेंट्स को हम डिफरेंट फॉर्मेशंस में लेके जाते हैं, उनको जानकारी देते हैं फोर्सेस के बारे में, ताकि उनका एक मोटिवेशन बना रहे और वो आगे बढ़ जाकर आर्मी, एयरफोर्स, नेवी को ज्वाइन करें, एज ऑफिसर ज्वाइन करें।
जी हाँ, आप बेहतर तरीके से बता पाए इन सैनिक स्कूलों के बारे में, क्योंकि आपने एक लंबे समय तक आ, सेना की जो है सेवा की है। चलते चलते कोई संदेश?
इन स्कूल्स में बच्चों को ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए भेजना चाहिए, ना केवल सिर्फ फ़ौज को ज्वाइन करने के लिए, आर्मी, एयरफोर्स, नेवी के में ऑफिसर बनने के लिए नहीं, लेकिन आप ज़िंदगी में हर का क्षेत्र में सफल होने के लिए ये स्कूल वो सभी सुविधाएं देंगे जिनसे बच्चों का एक संतुलन विकास हो सके।
जी हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं रक्षा मंत्रालय के संयुक्त सचिव सतीश सिंह जी। आ, सर, क्या कैबिनेट की इस घोषणा से देश भर में बढ़ती सैनिक स्कूलों की मांग को पूरा किया जा सकेगा?
कंट्री वाइड जो सैनिक स्कूल्स की रेपुटेशन और इनकी प्रतिष्ठा और इनके द्वारा दिए गए शिक्षा बाकी चीज़ों में जो इनका इन्फ्लुएंस रहा है सामाजिक बदलाव में, इनकी डिमांड काफ़ी है और उस डिमांड को पूरा करने के लिए ये एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक कदम है कि हम प्राइवेट प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करते हुए सैनिक स्कूल की जो शिक्षा पद्धति है, जो कि सिर्फ एकेडमिक एनवायरनमेंट के ऊपर जा कर के और एक्स्ट्रा चीज़ें जो प्रदान करती है, वो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में जा सके, उसके लिए हमारी हमारा ये अनुमान है कि ये बढ़ती मांग पूरी हो सकेगी काफ़ी हद तक।
लेकिन देश में पहला सैनिक स्कूल 1961 में सतारा महाराष्ट्र में खोला गया। तब से लेकर देश भर में सिर्फ 33 सैनिक स्कूल ही खोले गए हैं। क्या कुछ चुनौतीपूर्ण रहा सैनिक स्कूल खोलना, वजह क्या रही?
ये जब स्कीम बनी थी, इस स्कीम का बेसिक एक वो था कि हर राज्य जो है वो सैनिक स्कूल सोसाइटी रक्षा मंत्रालय को एक एप्लीकेशन देता था कि वो अपने राज्य में सैनिक स्कूल की स्थापना करना चाहता है, क्योंकि एक प्री डिटरमिन्ड फार्मूले से राज्य और रक्षा मंत्रालय आपस में सामंजस्य करके खर्च वहन करते थे और उस हिसाब से ये स्कूल सेटअप होना है। तो जैसे जैसे एप्लीकेशंस आती गई राज्यों से, उस प्रकार से फीजिबिलिटी देखते हुए ये स्कूल्स की स्थापना हुई है। तो अब तक तैंतीस स्थापित हो चुके हैं और अब इस नई स्कीम से सौ और हमें इस स्कीम के तहत सेटअप कर पाने का हमारा लक्ष्य है।
आ, इस घोषणा में एक बात एक खास ये भी है कि निजी स्कूल और एनजीओज को भी इससे जोड़ा जाएगा। किस तरीके से जुड़ पाएंगे ये?
इन स्कूलों में हमने जो सोचा है, क्योंकि स्कूलों में सारी बहुत सारी फैसिलिटीज़ ऐसी रहती हैं जो कि कॉमन फैसिलिटीज़ की तरह यूज़ की जा सकती हैं, तो शायद हमें उतने ज़्यादा ज़मीन और उसकी ज़रूरत ना पड़े, बट बेसिक फैसिलिटीज़ जैसे एक proper land availability, buildings, laboratories, playing facilities, mess facilities, इस तरीके की चीज़ें अगर जिनके पास हैं तो वहाँ पर ये स्कूलों की स्थापना की जा सकेगी। और ऐसा हमारा अनुमान है कि जो चीज़ें हम इन अभी फ़िलहाल जो तैंतीस स्कूल चल रहे हैं उनसे मिलती जुलती सारी व्यवस्था हम इन स्कूलों में जहाँ भी हमें प्राप्त हो जाएंगी वहाँ पर इन स्कूलों की स्थापना हो सकेगी। ज़मीन वगैरह की शायद उतनी ज़रूरत ना पड़े इन स्कूलों में।
जी, देश भर
ये हमने इसको बनाया हुआ है प्राइवेट सेक्टर से, एनजीओ से, स्टेट गवर्नमेंट्स अगर कोई स्कूल अपने इस पद्धति के थ्रू चलाना चाह रही हैं जिसमें एफिलिएशन मोड पे वो सैनिक स्कूल सोसाइटी के थ्रू एफिलिएट होकर के अपने स्कूल चलाना चाहें तो सभी को, सभी इसमें आमंत्रित हैं। एक क्वालिफाइंग रिक्वायरमेंट्स होंगे जो भी इसको पूरा करेगा, एक ट्रांसपेरेंट क्वालिफाइंग क्राइटेरिया होंगे जो हम अपने पोर्टल पे डिस्प्ले करेंगे। उनके हिसाब से एप्लीकेशंस जो हैं अप्लाई आने के बाद, देखने के बाद ये एफिलिएशन प्रदान किए जाएँ।
जी हाँ, देश भर की लड़कियों की तरफ से मैं ये सवाल पूछ रहा हूं आपसे कि गर्ल्स कैडेट्स का इन स्कूल का क्या प्रोपोर्शन रहेगा, अनुपात क्या रहेगा?
गर्ल कैडेट्स का प्रवेश जो है वो एक बड़ा सकारात्मक वो होगा, जो ऑलरेडी हम प्लान कर रहे हैं कि इस सेशन से गर्ल्स का ten percent of the intake वो करें हम एग्जिस्टिंग सैनिक स्कूल्स में। आ, ये जो नए आने वाले स्कूल्स हैं ये सौ के स्कीम में, इसमें हम कोई परसेंटेज प्रस्तावित नहीं कर रहे हैं। ये वो स्कूल में जिस प्रकार का भी प्रपोर्शन चल रहा होगा वही प्रपोर्शन चलता रहेगा, उस पर हम कोई हस्तक्षेप नहीं कर रहे हैं।
जी हाँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारी आज की पेशकश में इतना ही, लेकिन आ, चलते चलते हम आपको अहम जानकारी दे देते हैं किसानों से जुड़ी हुई। किसानों के हित में सरकार ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए फास्फोटिक और पोटाशिक फर्टिलाइजर के लिए न्यूट्रिशन बेस्ड Subsidy रेट को भी इस दौरान मंजूरी दी है। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति यानी सीसीईए ने एनबीएस योजना के तहत गुड़ से प्राप्त पोटाश को शामिल करने को भी मंजूरी दे दी है। सरकार उर्वरक निर्माताओं, आयातकों के माध्यम से किसानों को रियायती कीमतों पर यूरिया और 24 ग्रेड पी एंड के उर्वरक उपलब्ध करवा रही है। पोटाश और फास्फोरस उर्वरकों पर Subsidy एनबीएस योजना द्वारा 1 अप्रैल 2010 से नियंत्रित की जा रही है। Cabinet दिस वीक में आज के लिए इतना ही। आपसे फिर भेंट होगी। फिलहाल मुझे आज्ञा दीजिए, लेकिन देखते रहिए Sansad TV. नमस्कार।